Hello friends, welcome to my channel in our gardening experience में। फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं आप, मैंने जो छोटे छोटे पॉट को कलर्स दिए हैं और कुछ इमोजी ड्राइंग की है और कुछ पॉट पे जो है सिंपल कलर लगा दिया है। तो ये देखिए, ये इसका जो बेस है ऑयल पेंट है और उसके बाद मैंने एक्रेलिक कलर का यूज़ किया है। और ये जो है मग है, कॉफ़ी मग है और ये सिरेमिक पॉट है। तो बहुत ही सुंदर लग रहा है अभी सभी जो बन के आए हैं। इसी तरह से गार्डन के लिए हम कलरफुल जो होते हैं पॉट बना सकते हैं। और इनमें से कुछ waste मटेरियल था जो भी आप देख रहे हैं, टूटे हुए कप है। और ये देखिए, ये मिल्क मेड का डब्बा है, तो इसे ऑयल पेंट करके ऊपर से एक्रेलिक कलर से किया है ड्राइंग। और ये जो है मिट्टी का पॉट है, क्ले पॉट। और ये जो आप देख रहे हैं एक थर्माकोल का एक पॉट था, उसे कलर कर दिया है। बहुत ही बुरा लग रहा था वो। तो बहुत सारे आपके घर में ऐसे waste बॉटल, waste डिब्बे होते हैं, तो जिनको हम कलर करके उनको खूबसूरत बना के हमारे गार्डन में ऐड कर सकते हैं, उनमें छोटे-छोटे प्लांट लगा सकते हैं। और कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो विदाउट होल वाले पॉट में भी बहुत खूबसूरती से बढ़ते हैं। तो इनमें मैं जब लगाऊंगी प्लांट्स तो आपके साथ शेयर करूंगी। और इन छोटे-छोटे पॉट में छोटे-छोटे प्लांट, वो भी हेल्दी प्लांट, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और विंडो गार्डन के लिए भी बहुत ब्यूटीफुल लगेंगे। ये जो आप देख रहे हैं छोटा सा पॉट, तो दोनों साइड से मैं इसे रस्सी बांध के हैंगिंग में लगा देने वाली हूँ। कुछ हैंगिंग वाला सकुलेंट लगाऊंगी इसमें, और इसमें स्पाइडर प्लांट वगैरह कि बहुत खूबसूरत लगेगा। इसके सर के ऊपर ऐसे बालों जैसा लगेगा। तो ये भी ऑयल पेंट का बेस दिया है मैंने।
ये बहुत जल्दी बन गया फ्रेंड, क्योंकि बेस ही इसका कलर का ही है, सिरेमिक पॉट है छोटा सा दही वाला, जो दही के लिए यूज़ करते हैं हम, वो है। और ये जो है इसका बेस ऑयल पेंट से किया है और बाकी का ऊपर के जो ड्राइंग है एक्रिलिक कलर से। और ये पीछे वाला जो है वो भी वैसे ही किया है। बेस जो है इसका ऑयल पेंट है और ऊपर से एक्रिलिक कलर। ये तो मैंने बताया हुआ है कि इसके लिए भी मैंने डायरेक्टली एक्रिलिक कलर ही यूज़ किया है थर्माकोल के लिए। और ये है ऑयल पेंट के ऊपर एक्रिलिक कलर। बहुत खूबसूरत लगता है फ्रेंड्स जब आप ये करेंगे और इनके यूजेस आप अपने गार्डन में करोगे। तो ये एक क्ले पॉट था, तो बहुत ही बुरा लग रहा था और इसमें मैंने एक सकुलेंट लगाया है लगभग डेढ़ साल से। और ये देखिए, ये छोटा सा बग बनाया है जो कि आप देख रहे होंगे एक स्टोन के ऊपर मैंने किया है। तो ऐसे बहुत सारे बग हम बना सकते हैं हमारे गार्डन के लिए। तो फ्रेंड्स, ये था छोटा सा वीडियो pot painting के बारे में। तो आपको अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए फ्रेंड्स। और happy gardening and thank you for watching friends. Bye bye.